दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप NIELIT National Institute of Electronics and Information Technology triple C के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले NIELIT की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। तो यहाँ से आपका CCC October के लिए 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म यहाँ से फिलअप होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अप्लाई पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर course on computer concept triple C इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने यहाँ पर दोस्तों नोटिफिकेशन आएगा, आप चाहो तो इसे पूरा रीड कर सकते हैं अच्छे से, इसकी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ पर ये मंथ, हर मंथ में यहाँ पर इसका एग्ज़ाम होता है और यहाँ पर फॉर्म कब भराता है, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप मिनिमम आपको यहाँ पर देख सकते हैं टेंथ पास और ट्वेल्थ पास यहाँ पर आपको ये होना चाहिए, तो आप ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म भरने से आपको यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी सरकारी जो वैकेंसी आती है उनमें अधिकतर फॉर्म में ये CCC का सर्टिफिकेट मांगा जाता है। अगर आप यूपी से है तो अगर आल आल स्टेट में भी ये काम करेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इस डब्बे पर डिक्लेरेशन पर क्लिक करेंगे और I agree and proceed button पर क्लिक कर देंगे। तो फिर आपके सामने यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। Examination application form course on computer concept triple C. तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, कोई भी मिस्टेक ना हो। तो दोस्तों फॉर्म भरने से पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करके रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको have you got online reference number of enrolment with NIELIT अगर आपके पास में है तो यस कर सकते हैं, नहीं है आप ऑनलाइन ही ये करना चाहते हैं तो नो पर टिक रहने देना है। क्या आपने पहले CCC परीक्षा के लिए आवेदन किया है? अगर किया है तो यस करेंगे और उसका यहाँ पर पिछला रोल नंबर डाल सकते हैं, अगर नहीं किया है तो नो पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेंट फुल नेम, आवेदक का पूरा नाम, तो यहाँ पर आपको मिस्टर एम एस अदर ये सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको अपनी जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम डाल देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक लाइव डेमो फॉर्म फिल करके दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आपको अपना फॉर्म अप्लाई करना है। यहाँ पर आपको केयर ऑफ देखभाल किसने की है, आपके माता पिता ने या फिर गार्जियन, संरक्षक और किसी ने, तो वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फादर्स पिता का नाम, इस बॉक्स में फादर्स का नेम आ जाएगा, यहाँ पर mothers name आएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको इस कैलेंडर से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से यहाँ से अपना ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ से मंथ और डेट ये सेलेक्ट कर लेंगे।
कोई भी ये एग्जांपल बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको कैटेगरी, यहाँ पर आप general, S C, S T, O B C जो भी आपकी कैटेगरी है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको व्यवसाय, आप क्या करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, गवर्नमेंट अंडरटेकन या सेल्फ एम्प्लॉयड या अदर, वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर दिव्यांगता में आते हैं तो यहाँ पर यस करके अपना दिव्यांगता का प्रकार सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आर्थिक रूप से कमज़ोर है अगर आप तो यस करेंगे, नहीं आते हैं तो नो पर टिक रहने देना है। यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल, यहाँ पर फ़ोन विथ एसटीडी कोड के साथ में आपका नंबर है, लैंडलाइन नंबर, तो यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर, अपना मोबाइल नंबर डालना है इस बॉक्स में। यहाँ पर आपको अपनी email ID डाल देना है। यहाँ पर दोस्तों एड्रेस डिटेल पता, यहाँ पर address line one, address line two, address line three में अपना तीनों लाइन में फुल एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर अपने शहर का नाम टाइप करेंगे और यहाँ पर आप किस राज्य से है यहाँ पर अपना राज्य का चुनाव करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड डालना है और यहाँ पर educational qualification details, यहाँ पर आपकी उच्चतम शैक्षणिक योग्यता, यहाँ पर दोस्तों आप ग्रेजुएशन पास है या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा या दसवीं या बारहवीं या टेंथ प्लस आईटीआई जो भी हो वो इनमें से यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग उत्तीर्ण वर्ष डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एग्जामिनेशन डिटेल्स, आप किसके रूप में आवेदन किया है, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया है या इंस्टीट्यूट के थ्रू, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट करना है अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो। उसके बाद में अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन, किस परीक्षा के लिए आवेदन किया है। यहाँ पर दोस्तों एवरी मंथ एग्ज़ाम आ जाएगा, हर मंथ में होता है इसका एग्ज़ाम। उसके बाद में यहाँ पर सेलेक्ट एग्ज़ाम नेम, तो यहाँ पर अक्टूबर का है ये फॉर्म, अक्टूबर मंथ का, तो यहाँ पर अक्टूबर 2023 सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपकी फ़ीस जो लग रही है पाँच सौ नब्बे रुपये आपकी पेमेंट लगेगी इस फॉर्म भरने की। तो यहाँ पर एग्जामिनेशन लोकेशन परीक्षा केंद्र बन, तो यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, आपका कौन सा स्टेट है यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर अपना जो एग्जामिनेशन सिटी है इनमें से कोई भी एक सिटी सेलेक्ट कर लेंगे आपको। उसके बाद में सेकंड परीक्षा केंद्र भी इसी प्रकार से यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, दूसरी एग्जामिनेशन सिटी यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड नंबर आपके पास में है तो यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको अपलोड फोटोग्राफ, तो यहाँ पर आपकी जो फोटोग्राफ है वो यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, नहीं तो आपका फोटोग्राफ अपलोड नहीं होगा। यहाँ पर आपका जो फोटोग्राफ का साइज़ रहेगा पाँच से पचास के बी के अंदर में रहेगा और यहाँ पर एक सौ बत्तीस गुणित एक सौ सत्तर पिक्सल, विड्थ एक सौ बत्तीस पिक्सल, हाइट एक सौ सत्तर पिक्सल और यहाँ पर छियानवे से तीन सौ डी पी आई पर आपको स्कैन करना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस साइज़ में ही आपको अपलोड करना है तो ही फ़ोटो अपलोड होगा। तो ये साइज़ आपको एक सौ बत्तीस गुणित एक सौ सत्तर पिक्सल और एक सौ बत्तीस पिक्सल, हाइट एक सौ सत्तर, यहाँ पर ये साइज़ बनाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैं एग्जांपल बता दे रहा हूँ कैसे बनाना है। मान लीजिए आपको यहाँ पर पेंट में जाके अपनी फ़ोटो को ओपन करना है, मैं एग्जांपल बता दे रहा हूँ। इस तरीके से आपको अपना फ़ोटो एडिट करना है। ये पेंट में अपना फ़ोटो लाएंगे, उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों रिसाइज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो ओपन होगी। तो यहाँ पर आपको पिक्सल में बनाना है, तो यहाँ पर पिक्सल पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इस चेक बॉक्स को हटा देंगे।
फिर यहाँ पर दोस्तों आपकी जो हाइट और विड्थ क्या मांगा है तो यहाँ पर आपको देखना है एक सौ बत्तीस गुणित एक सौ सत्तर, तो यहाँ पर आपको एक सौ बत्तीस और यहाँ पर एक सौ सत्तर इस तरीके से आप करेंगे और यहाँ पर ओके कर देना है। तो यहाँ पर आपको ये फ़ोटो को सेव करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी वो फ़ोटो को सेव कर लेना है। तो आपकी जो फ़ोटो है आसानी से यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। इसी प्रकार से आपको अपलोड signature, यहाँ पर signature का साइज़ भी एक सौ, यहाँ पर एक सौ सत्तर गुणित एक सौ बत्तीस पिक्सल में है। और यहाँ पर आपका जो अपलोड थंब इम्प्रेशन, आपका जो थंब इम्प्रेशन है उसका साइज़ यहाँ पर एक सौ सत्तर गुणित एक सौ बत्तीस पिक्सल में ही आपको यहाँ पर बनाना है। उसके बाद में ही यहाँ पर अपलोड होगी ये सारे documents. ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे और यहाँ पर दोस्तों इस डब्बे पर डिक्लेरेशन बॉक्स पर टिक करेंगे, सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आप जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो जाएगा। यहाँ पर एप्लीकेशन डेट, टाइम और यहाँ पर इसको आपको चाहो तो लिख सकते हैं। उसके बाद में आपको ये सारी डिटेल चेक कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सबमिट करने से पहले अपना एप्लीकेशन नंबर लिखना ना भूलिएगा। फिर यहाँ पर आपको अपने फॉर्म की पेमेंट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनल सबमिट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है यहाँ से। फिर दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर और ये डिटेल्स को लिखना ना भूलिए। यहाँ पर डिमांड नोट संख्या और डिमांड तिथि, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर इसका प्रिंट ले लेना है। प्रिंट पर क्लिक करके यहाँ पर दोस्तों आप CSC के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं या N E F T, R T G S या ऑनलाइन, तो आपको घर बैठे अपने मोबाइल से या इंटरनेट बैंकिंग कार्ड से किसी से भी करना हो तो यहाँ पर आप ऑनलाइन सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर पे ऑनलाइन वाले ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग या यूपीआई या क्यूआर कोड के माध्यम से आप अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ से जैसे ही आपके फाइनली फॉर्म की पेमेंट हो जाएगी तो आपका फॉर्म फाइनली सबमिट हो जाएगा। तो उसका प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप N I E L I T triple C October 2023 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों ये गवर्नमेंट जॉब में काम आता है इसका सर्टिफिकेट। तो आप चाहते हैं कि कंप्यूटर का सर्टिफिकेट हो आपके पास तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करके रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।